पीटीसी न्यूज दे डिजिटल प्लैटफॉर्म तुसी देख रहे हैं मैं हाद दलीप सिंग पर बंगला देश देविच जो सरकार है वो अंतरिम सरकार चलेगी नमी सरकार बढ़न तो पहला यानि कुल मला के समझन वाली गाल एक पारदे गौंडी मुल्क बंगला देश देविच एस समय कोई सरकार नहीं है परदानमंत्री शेख हसीना ने मुल्क छड़ देता है एस दे पेछे कारण की ने पछोकड की एस दे पेछे क्यों हजारां लोक सडकां दे उत्रे सी ते क्यों तिन सो लोकां दी हुन तक मौत हो चुकी है बंगला देश देविच एस समय इंटरनेट से वावा ठप कर दिती हैं गईयाने तब बड़ा स्यासी संकट बंगला देश देविच खड़ा हो चुके है तो अनु दाधी है कि पंजवार्दी परदानमंत्री रही शेख हसीना ने अचानक मुल्क छड़ दया ते मुल्क छड़के ओ गए कि थे एवी जानना जरूरी है शेख हसीना क्या जा रहा है कि एस समय पारत विच दाखल हो चुके ने पारत दे अगर तला देविच पहुंच गए ओना दे नाल क्या जा रहा है कि ओना दी पैंड वी ओना दे नाल निकले सी जो कि शेख हसीना दे नाल एस समय पारत दे विच पहुंचे ने ता एस समय वड़ी खबर एही है दुनिया दे मुकाबले यानि इंटरनेशनल खबर वड़ी खबर एही है कि एस समय बंगला देश बंग्ला देश्टे विच थे हुण कोई सरकार नहीं है। बंगला देश दी परदान मंत्री मुलक चड़ चुके ने पिछ तक तिंसो लोकां दि मौत हो चुकी है। यह दे पिछे दा कारण ए है कि बंगलाज देश देवेच कईज दिना तों परदर्शन कारी विद्यार्थी सड़कां ते उत्रे होए सी। अचानक आज स्वेरे ए परदर्शन होर वदे जिस देवेच जो ताजा फिगर सी सो लोकां दी मौत होई सी। अचानक वड़ी पीड उना दे कारदे विच दाखल होगेगी इस तो बाद जल्द बाजी विच शेख हसीना नुँ अथों कड़िया गया ते उना ने हेलिकॉप्टर रही पारदे अगरतला दे विच शरन लेए हुन तक दी खबर एही है। इस तो बाद इंतजार किता जा रहे है सी कि शेख हसीना तो बाद बंगलादेश दी सरकार चलाएगा कोण। तो बंगलादेश दी विच इस समय हुन अंतरिम सरकार चलेगी यानि आरजी तोरते की सरकार दा गठन होएगा जो की चलाएगी इस दा एलान किता है आर्मी चीफ बंगलादेश दे जनरल वकार जमान ने जनरल वकार जमान ने जदो ए एलान किता था एवी गयासराइए ल पर इस दे विच पारत हों तक कोई भी अपना ब्यान जारी नहीं कार रहा उस दे कारण भी ने क्योंकि पारत दी बंगलादेश दे नाल चंगी बन दी है तो जदों भी इस तरह दे गवांडी मुल्क नाल कुछ जदों ओथे अन्रेस्ट होए जदों ओथे इस तरह द्थली म फसे होंगे ता पारत वलों इस समय वड़ी जड़ी प्रायर्टी है जिसनों कहा जाएगा ओथे फसे अपने लोकानों बाहर करना उना लोकान दा रेस्क्यू करना क्योंकि देश दी पर दानमंत्री खोद मुल्क छड़के निकल चुके ने ता इस समय उस मुल्क दा वाली वारस कौन हलागी फोजे कह रही है कि उते अंतरिम सरकार बनेगी अंतरिम सरकार चलाएगी पर उस वक्वेद दुरान उना लोकां दा की होएगा जो वक्ष मुल्का तो आए होएने ते बंगला देश वीच रुके होएने इस देविच सारे ही मुल्क चिंततने खास्तों द बंगला देश को कई लोको रुजाना बंगला देश तो पारद सफर करदने तब इस समय पारति किि बंगला देश देविच जिनन्सेंवी पारती बैठ़े ने चाहें वो सफारत खानने देविच हो यदा Duty तै उन्हा दे जो वी सहयोगी नए उना नू सेफ लीग पहला यह कहा जा रहा है किसे safe place ते शेख हसीना चले गया ने पर हुण खबर ए कि शेख हसीना पारत अगर तला देविच लैंड होए ने हेलिकॉप्टर रही ता पारत ने कितने किते कहा जाये था उना दा rescue भी करवाया थे उना नू एथे shelter भी दिता है पारत देविच शेख पारत ने तो अगली खबर एए कि आखिरकार कई हफ्तेयां तो बंगला देश नियां सड़का आते हजारां लोग परदर्शन क्यों कर रहे सी पोलिस आर्मी आते लोकांद वी चडपां क्यों हो रही हैं संद लोकांदी मंग केड़ी सी तो लोकांदी एक कोई मंग सी कि बंग जदो बंगला देश उनिखा देविच अजाद होया सी जो लोक इत्याशनू पढदेने जानदेने औरना नू पता है क्यी 1971 तक बंगला देश ना दा मुल्क नहीं हुनदा सी शगों इस्ट पाकिस्तान नाम दा मुल्क होनदा इस नूँ इस्ट पाकिस्तान यानि पूरभी पाकिस्तान केहा जानदा सी बांगला देश जदों 1971 वीच बनेया ओवी मदद सी पारत दी यानी की पारत ने 1971 देविच जनरल जगजीत सिंग अरोडा पारती फॉस दे वड़े कमांडर सी ओना दी अगवाई देविच मुक्ती बाहिनी एक शुरू करवाई सी अभियान शुर उसी दोरान एक यहा जानदा कि जिना लोका ने पाकिस्तान नू अजाद करवाया जिना लोका ने उस वेच राखमा करन दिता जानदा सी एसे गालता विरोध हो रहा सी बांगला देश देविच जिसनू लाएके वड़ी गिंती देविच विध्यार्थी सड़कांती उत्र जाए इस दे विरोध विच विध्यार्थियां ने पूरे मुल्क विच ए अभियान वी चलाया होया से कि लोक टेक्स ना दिन सरकारों जिस्तों बाद होर भी तरथली मच गई जिस्तों बाद पुलिस आते परदशनी कारियां देवे चाले चडपा होन लगियां रह रह के म मौत हो गई सी ते होन कुल मलाके बंगला देश दिविच परदशन कारियां दी मौत दी धर जो है ओ तिन सो पार कर चुकी है ता एन्ने वडे अन्रेस्टों बाद लोका दा गुसा एन्ना वद्या की परदान मंत्री शेख हसीना दा जो कर सी ओस्ते ही हमला कर दीता परदश देश दिविच बहुत दूरी नहीं है इस करके उना दे रस्क्यू बहुत असानी नाल होया ते उनानु पारत वेचे सेफली रख्या गया जेहा किया जा रहे है पर इस तो बाद सवाल एई सी कि बंगला देश दा हुन होएगा की तब बंगला देश दे विच हुन अंतरिम सरकार बनेगी एस सरकार के हो जही होएगी कि एस सरकार मुल्क दे सारे जो समस्याओं उस तो पार पास सकेगी या ओथे इन डारेक्ट तोर ते आर्मी दा ही कबजा रहेगा क्योंकि आर्मी दे चीफ जिवें ही शेख हसीना ने मुल्क छड़ देता हुन जदों उनानु मु समय ने मुल्क दे विच हानत्रिम सरकार काम करेगी गिंता सरकार फौज होएगी कि ए अंत्रिम सरकार रूप कोई हूर हाएगा इस समय बंगलादेश दे विच्च जो हलात ने ओ बेहत खराबने क्योंकि ऒशेख होना पारत नू दो गलना तो चिंता है पहली गलता एक ही उना दे गौंडी मुल्क जोई जिस दिनाल की रिलेशन चंगे ने उस मुलक दे विच अन्रेस्ट एना वड़ा है उते इसमें एनी तर्थली है कि उसनों हलात संभाले नहीं जारे पारत नी पहली चिंता दा विशाता ए है दुजी चिंता दा विशाता ए है कि जो लोग पारत दे उते फसे होई नों उनानू कड्या किये में जाए उना रेस्की क्यों किता जाए हून उसनों बाद एगल समझ आएगी कि आखिरकार बंगलादेश दे विच्छ सरकार किस रूप किस तरह दा रूप सामने ओंदा या आर्मी ही चलोंदी है पर उस मंग दा की होएगा जिसनों परदर्शन जिसन या उना दे परवार उनिसो कतर दे विच्छ बंगलादेश दी अजादी विच्छ हिस्सा ला चुके ने उना दे परवारानू स्पैशल रेजर्वेशन मिल दा सी एसे नू खतम करन दे लई बंगलादेश दे विच्छ वड़ी गणते विच परदशन चल रहे सी तो अनू सवाल वड़ा ए है कि पारत बंगलादेश विच जो लोग फसे होई ने उना दे रेस्क्यू के स्थना करेगा ति कदों तक ओ लोग आपो अपने करां तक पहुंचन गई तनवाद